जय हिंद बच्चों। Derivative को आगे हम लोग प्रोसीड करते हैं एक लाइव एग्जांपल समझ के, मैथमेटिकल एग्जांपल में, कि कैसे हम लोग derivative निकालते हैं, है ना। Derivative निकालने के लिए हमें फंक्शन की ज़रूरत पड़ती है, कोई भी फंक्शन की, मतलब दो वेरिएबल आपस में इंटर रिलेटेड होने चाहिए, तभी हम लोग derivative कैलकुलेट कर पाएंगे। जैसे कि सपोज करो आप y equal to x square है, ये इसका derivative आप लोग को ट्वेल्थ में बच्चे निकालते हैं d y upon d x that is equal to two x. लेकिन ये कैसे आता है, how it comes, ये हम लोग अभी समझने की कोशिश करेंगे कैसे आता है, क्यों आता है। जो हम लोगों ने पिछला मेथड डिस्कस किया था तीन स्टेप में कि एक क्लोज पॉइंट मानेंगे, उस पॉइंट पे जहाँ पे निकालना है derivative, और एक एवरेज ये निकालेंगे स्पीड, उसी मेथड से हम लोग यहाँ प्रोसीड करेंगे। तो चूज़ करते हैं second point, that is x के बहुत क्लोज है, एक्सट्रीमली क्लोज है, that is x plus delta x. ये हमारा सेकेंड पॉइंट मान लो आप एक्स टू है, ये हमारा मान लो आप एक्स टू है, और एक पॉइंट आप फर्स्ट पॉइंट माने x one that is equal to x, no doubt. Then हम निकालेंगे चेंज इन वाई, हमारा रेट ऑफ चेंज हम निकाल रहे हैं, change in y by change in x upon change in x, that is equal to change in y कितना आ रहा है कि जब आप एक बार, अ, एक्स टू का वैल्यू इसमें पुट करोगे तो कितना आएगा वाई, और एक बार एक्स वन का वैल्यू इसमें पुट करोगे तो कितना आएगा वाई वन आपका। तो ये आप दो पॉइंट है हमारे पास, तो y two minus y one होगा और x two minus x one होगा, सेम चेंज एक्स में। That is आप बोल सकते हो delta y by delta x. इसका फिजिकल सिग्निफिकेंस ये है कि एक्स में कितना, एक्स में कितना चेंज कर रहे हैं हम, एक्स में कितना चेंज कर रहे हैं तो कॉरस्पॉन्डिंग वाई में हमारा कितना चेंजेस आएगा। या तो आप सिंपली बोल सकते हो कि वाई में कितना चेंजेस आ रहा है with respect to change in x. जैसे कि डिस्टेंस अपॉन टाइम देखते हैं, कुछ भी आप देखते हो, money expense rate with time, है ना, कुछ भी। ये physics का एग्जाम्पल है जिसको आप आगे चल के इसको स्पीड बोला हमने। अभी इस एक्सप्रेशन को हम आगे लिखने का कोशिश करेंगे कि कैसे लिखते हैं। Delta y by delta x, आप यहाँ पे वाई टू का वैल्यू और वाई वन का वैल्यू आप यहाँ पे नहीं पुट करोगे तो हमारा एक्स वन एक बार एक्स है, एक्स टू एक बार एक्स प्लस डेल्टा एक्स है। इसी वैल्यू को आप इस एक्सप्रेशन में पुट करोगे तो आपका वाई टू निकल के आ जाएगा क्या, एक्स प्लस डेल्टा एक्स का स्क्वायर, और वाई वन निकल के आ जाएगा जो एक्स वन का वैल्यू पुट करेंगे एक्स में तो एक्स स्क्वायर। इसी वैल्यू को हम यहाँ पुट किए x plus delta x square minus x square और x two minus x one. X two हमारा क्या है, एक्स प्लस डेल्टा एक्स और एक्स वन है एक्स, तो ये, ये दोनों कैंसिल आउट हो जाएगा। और इस, इसमें आप खोलोगे ए प्लस बी का होल स्क्वायर में आपको इसको खोलोगे तो आप ये है, ये हमारा एक्सपेंड करोगे आप तो ये हमारा कट हो जाएगा। फाइनली एक्सप्रेशन हमारा, और इन दोनों में आप डेल्टा एक्स कॉमन ले लोगे तो यहाँ delta x plus two x ही बचेगा। इन दोनों में आप ये कैंसिल आउट कर सकते हैं, तो हमारा final expression two x plus delta x बचा।
अब इस इक्वेशन में हमारा change in y with respect to change in x हमारा क्या आ रहा है, two x plus delta x. तो इसी चीज़ को हम डायरेक्ट क्या लिख सकते हैं, limit delta x approaches to, क्योंकि डेल्टा एक्स तो बहुत स्मॉल है, तो delta x approaches to zero delta y by delta x हम लिख सकते हैं, delta y by delta x. और ये अगर हम डेल्टा एक्स को जीरो कर देते हैं तो ये एक्सप्रेशन एलिमिनेट हो जाएगा, सिर्फ हमारा क्या बचेगा, टू एक्स बचेगा। और इस एक्सप्रेशन को लिखने का तरीका, लिमिट को हम हटा के क्या लिख देंगे, सिर्फ d y upon d x that is equal to two x. कहने का मतलब ये हुआ, स्टेप थ्री में क्या हो रहा है कि अगर delta x not equal to zero है तो then delta y by delta x हमारा two x plus d x delta x ही रहेगा, है ना, जो हमारा ये है। लेकिन डेल्टा एक्स बहुत क्लोज टू जीरो है, एक्सट्रीमली क्लोज है जीरो का, क्योंकि वो होता ही है, क्योंकि हम पॉइंट शुरू में माने ही है कि डेल्टा एक्स बहुत क्लोज है एक्स के, बहुत क्लोज पॉइंट है वो। तो हम लोग लिख सकते हैं कि डेल्टा एक्स को हमारा लिख सकते हैं, हटा सकते हैं, और यहाँ लिमिट को हम इनपुट कर सकते हैं। तो इसको लिखने का तरीका यही हुआ, limit delta x approaches to zero, ये लिखने का तरीका यही हुआ कि limit delta x approaches to zero delta y by delta x, हम ये एक्सप्रेशन को इसमें two x plus delta x को ये जीरो कर देंगे, तो ये हमारा क्या बचेगा, टू एक्स से सिर्फ बचा। और इस एक्सप्रेशन को लिखने का तरीका लिमिट को हटा के हम क्या लिख दें, derivative of y with respect to x that is equal to two x. यही हमारा फाइनली यहाँ पे आ रहा है। ओके, अब ये यही बच्चे ट्वेल्थ में पढ़ते हैं कि d upon d x x square का टू एक्स आ गया हमारा, यही है। अब y को y equal to x square को derivative d y upon d x equal to two x आ रहा है, ये हम मैथमेटिकली मतलब ज्योमेट्रिकली और मैथमेटिकल कैलकुलेशन से हम लोग प्रूफ करने की कोशिश करेंगे कि ये सही आता है या नहीं, है ना। जैसे जनरलाइज वे हमारा ये निकल के आया, बाद में साइंटिस्ट लोग डेवलप किए कि इस फार्मूला को कैसे निकाला जाए डेरिवेटिव में। तो y equal to x to the power one polynomial, तो ये पॉलिनोमियल फंक्शन है, तो इसका derivative d y upon d x क्या होगा, ये एन इधर जाएगा, एन पावर यहाँ आ जाएगा और x to the power n minus one, यही हम लोग पढ़ते हैं जनरल फार्मूला, जो कि उसी चीज़ से डिस्कस डिराइव हुआ जो कि हम लोगों ने पिछले डिस्कस किया था। तो मानते हैं कि हम यहाँ पे एक स्क्वायर है जिसका साइड है एक्स और ये साइड है एक्स ही साइड है, साइड तो इक्वल ही होता है, तो एरिया हमारा निकल जाता है y equal to x square इस तरह से। अब हम यहाँ पे सपोज करते हैं, मान लो कि एक्स, एक्स वन बराबर टू है और एक्स टू बराबर two point zero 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 बहुत स्मॉल वन है।
ये हमारा फंक्शन हुआ y equal to x square. तो जब हम x का वैल्यू यहाँ पे टू पुट कर रहे हैं तो हमारा वाई वन क्या आ जाएगा, फोर आ जाएगा, और एक्स टू का वैल्यू जब हम यहाँ पे two point zero zero put करेंगे तो हमारा वाई टू इतना आ जाएगा। इसी चीज़ को एक टेबल से हम समझने की कोशिश करते हैं कि हमारा delta y by delta upon x same ठीक सही आता है कि नहीं एट द पॉइंट टू, है ना। अभी हम एक सपोज किए हैं टू पॉइंट पे, जब हम एट एक्स टू हम कैलकुलेट कर रहे हैं तो जब हम एट एक्स टू कैलकुलेट करेंगे तो एक टू पॉइंट ही लेंगे और एक उसके बहुत क्लोज लेंगे जो कि बहुत क्लोज है। तो जब हमने एक्स टू रखा तो हमारा वाई फोर आ रहा है और चेंज इन एक्स क्या आ रहा है, चेंज इन एक्स मतलब कि हमारा दूसरा पॉइंट टू है, एक पहला पॉइंट टू है, दूसरा पॉइंट इतना है, तो इन दोनों को माइनस करेंगे तो हमारा चेंज इन एक्स का यही होगा, मतलब कि change in x x two minus x one है, चेंज इन वाई क्या है, y two minus y one है। तो x two minus x one आप माइनस करोगे इन दोनों को तो आपका यही आएगा, और डेल्टा वाई मतलब y two minus y one है, इन दोनों को माइनस करोगे आप तो हमारा यही आएगा। अब इन दोनों को डिवाइड करोगे delta y by delta x तो हमारा क्या आएगा, फोर आएगा। ये आप कैलकुलेट करके देखना इतना ही आएगा। तो इतना जो हम कैलकुलेशन कर रहे हैं इसको सिंपली वे में हम क्या लिखेंगे, देखेंगे कि y equal to x square है, इसका derivative हम क्या निकाले, d y upon d x निकाले, क्या निकाले, टू एक्स सिंपली, ये टू यहाँ आ गया और x, x to the power two minus one यानी कि two x, x to the power one है, मतलब कि टू एक्स ही आया जो कि हम लोगों ने यहाँ लिखा था। अब हम x का वैल्यू हम कहाँ पे निकाल रहे थे, ये value x equal to two पे निकाल रहे थे, तो x equal to अब d y d x at x equal to आप टू कैलकुलेट करो तो टू इंटू टू क्या आ रहा है आपका, फोर ही आ रहा है, यही वैल्यू ना आ रहा था आपका यहाँ पे फोर सेम आया। तो इतना कैलकुलेशन करने का हमें ज़रूरत नहीं है कि आप एक बार इतना निकाल रहे हो, चेंज इन वाई निकाल रहे हो, change, change in x, change in y, फिर इतना डिवाइड कर रहे हो, डायरेक्ट आप यहाँ पे निकाल रहे हो। इतना सिंपल मेथड हम, हमें डेवलप होके मिल गया कि आप सीधा एक वैल्यू पुट करो एक्स का, आप वैल्यू निकाल लो कि कितना आ गया। सिमिलरली आप निकालो, मान लो आप थ्री रखते हो, है ना, आप दूसरा पॉइंट लेते हो three point zero zero one, बहुत क्लोज लेते हो, तो वाई आपका आ जाएगा, एक पॉइंट लिए थ्री तो वाई कॉरस्पॉन्डिंग आ जाएगा आपका नाइन, और चेंज इन एक्स करोगे तो थ्री पॉइंट जीरो उतना माइनस करोगे तो इतना आएगा, और चेंज इन वाई करोगे y two minus y one तो इतना आएगा, और वहाँ से आप कैलकुलेट करोगे तो आप देखोगे कि वो हमारा सिक्स आ रहा है, है ना। कहने का मतलब एक पॉइंट आप लिए एक्स इक्वल टू थ्री लिए एक्स वन, दूसरा पॉइंट ले लो आप three point zero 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 one ले लो। अब ये पॉइंट लेकर कैलकुलेट करोगे तो इसी तरह से जिस तरह से हमने टू लेके निकाला, आप देखोगे यही वैल्यू आएगा सिक्स, ठीक है, delta y by delta x six आएगा। फिर आप यहाँ पे एट थ्री पे हम निकाल रहे थे तो similarly d y point d x हमारा क्या था, simple d y point d x हमारा टू एक्स ही है, d y by d x हमारा टू एक्स ही है। आप यहाँ एक्स का वैल्यू थ्री रख दो तो तीन दूना छः सिक्स, यही वैल्यू आपका आ रहा है। सिमिलरली फोर रखोगे तो एट आएगा, तो यहाँ फोर वैल्यू पुट कर दो, चार दूनी आठ, एट आ गया।
तो ये हमारा एक सिंपलर मेथड निकल के आया derivative का। किसी भी क्षण में आपको मान लो स्पीड निकालना है एट द इंस्टेंट, आप डायरेक्ट टाइम का वैल्यू पुट करो, आप वहाँ पे स्पीड निकाल लोगे। इसको हम लोग एक एग्जाम्पल से समझेंगे नेक्स्ट क्लास में। चलिए, थैंक यू वेरी मच।